तो यार अगर तुम लोग सोच रहे हो नए ipad pro 2021 को लेने की या कंफ्यूज्ड हो उसके बारे में, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। हो सकता है कि आप अपना मन बना लें या कम्प्लीटली अपना मन चेंज कर लें, क्योंकि हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या ipad pro 2021 एक अच्छा परचेज है या नहीं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। यहाँ पर अगर नए हो तो जल्दी से करो चैनल को सब्सक्राइब, और अगर इसको लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दो लाइक। स्वागत है आप सबका iMDY Pro YouTube channel पे। तो यार ipad pro 2021 का जो सबसे बड़ा न्यूज़ था इस इवेंट में वो था कि ipad pro में अब हम देखने वाले हैं apple का M1 chip। ये वही चिप है जिसे हम देख सकते हैं apple के मैकबुक एयर में, macbook Pro में, मैक मिनी में और नए iMacs में। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि जो प्रोडक्ट्स के डिफरेंसेस हैं वो कहीं ना कहीं कम हो रहे हैं, जो लाइंस हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स के बीच में वो मर्ज हो रहे हैं और इवेंचुअली हम एक यूनिफाइड प्रोडक्ट लाइन देख सकते हैं apple की तरफ से, जिसमें वो लोग यूज़ करेंगे apple का सिलिकॉन। और हो सकता है कि आने वाले टाइम में हम ऐप्स जैसे कि फाइनल कट प्रो, लॉजिक इसको यूज़ कर सकते हैं ipad pro पे और आईफोन पे। इस M1 chip में हमें मिलता है 8 कोर का CPU और 8 कोर का GPU, जिसकी वजह से आपको मिलता है बहुत ही बढ़िया CPU performance, GPU performance और बेटर बैटरी परफॉर्मेंस। इस M1 chip की मदद से हमें सबसे पहली बार देखने को मिल रहा है एक 16 GB का कॉन्फ़िगरेशन ipad pro में, और हम खरीद सकते हैं एक iPad Pro जिसमें हमें मिल सकता है अप टू 2 टेराबाइट्स का स्टोरेज। इन ipad pro में हमें देखने को मिलता है USB-C Thunderbolt के साथ, जिसकी वजह से हमें मिलता है 40 Gbps तक का ट्रांसफर स्पीड, और आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं apple के प्रो डिस्प्ले XDR के साथ, जो कि apple का 6K display है। कैमरास की अगर मैं बात करूं तो पीछे हमें देखने को मिलते हैं 12 मेगापिक्सल और 10 मेगापिक्सल का वाइड और अल्ट्रा वाइड कैमरा, और कैमरास में थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं और ज़्यादा फोकस था वीडियो कंटेंट क्रिएशन पे। लेकिन जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी है वो है उसका फ्रंट कैमरा। हमें यहाँ पे देखने को मिलता है सबसे पहली बार एक 12 मेगापिक्सल का ट्रू डेप्थ कैमरा, जिसमें उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है एक नया फीचर जिसका नाम है center stage, जिसकी मदद से आपका सब्जेक्ट हमेशा सेंटर में रहेगा, जो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा यूज़फुल है अगर आप व्लॉगिंग कर रहे हैं या अगर आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं या आप एक स्टूडेंट हैं और ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं। डिज़ाइन की बात करें तो हमें यहाँ पे हमेशा की तरह दो डिज़ाइन मिल रहे हैं, एक है 11 इंच का ipad Pro और दूसरा है 12.9 इंचेस का ipad Pro। और इनके डिस्प्लेस की मैं बात करूँ तो डिस्प्लेस में apple ने इंट्रोड्यूस किया है एक नया डिस्प्ले टेक्नोलॉजी जिसका नाम है मिनी एलईडी डिस्प्ले, जिसमें हमें देखने को मिलते हैं अप टू 10,000 मिनी एलईडीज़, जो बना देता है इसके डिस्प्ले को क्लोज टू XDR display, जो apple का प्रो डिस्प्ले XDR है उसके जैसा डिस्प्ले apple ने क्रिएट करने की कोशिश की है। और इस टेक्नोलॉजी का नाम है लिक्विड रेटिना XDR। और इसकी सबसे अच्छी बात है कि इसमें बहुत ज़्यादा बढ़िया ब्राइटनेस हमें देखने को मिल सकता है, अप टू 1000 निट्स हम देख सकते हैं। और अगर आप कंज्यूम करते हो HDR content तो इसमें आप पीक ब्राइटनेस देख सकते हो अप टू 1600 निट्स। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि ये जो नया डिस्प्ले टेक्नोलॉजी है ये सिर्फ अवेलेबल है 12.9 इंचेस के ipad pro में। 11 इंचेस का ipad pro अभी भी पुराने डिस्प्ले पे है जो कि लिक्विड रेटिना HD display है।
अब बात करेंगे कि क्या आपको ipad pro लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए 2021 में। सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि आप कैसे वाले यूज़र हैं। तो अगर आप एक क्रिएटिव कंटेंट क्रिएटर हैं, आप वीडियो एडिटिंग करते हैं, आप ऑडियो एडिटिंग करते हैं और आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं और आपको एक लाइट डिवाइस चाहिए जिससे आप अच्छी तरीके से अपने प्रोफेशनल काम को कर सकते हैं, तो I think आप ipad pro को कंसिडर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप एच डी आर कंटेंट को कंज्यूम करना पसंद करते हैं तो भी आप ipad pro में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप iPad Pro 12.9 इंचेस लीजिए क्योंकि उसमें आपको देखने को मिलता है ब्रांड न्यू डिस्प्ले। ये तो हो गई फीचर्स की बात। अब देखते हैं इसकी प्राइसिंग और क्या इस प्राइस में हम एक बेटर डिवाइस खरीद सकते हैं या नहीं। तो कंपैरिजन के लिए मैं कंसिडर कर रहा हूँ iPad Pro 12.9 इंचेस और मैं स्टार्ट कर रहा हूँ इसके वन ट्वेंटी एट जी बी यानी कि इसके बेस मॉडल से। तो इसकी जो प्राइसिंग है वो है लगभग वन लाख रुपीस। और अगर आप एक प्रोफेशनल है, आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं, आप क्रिएटिव प्रोफेशनल हैं, तो आपको डेफिनेटली इसके एक्सेसरीज में भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आपको डेफिनेटली लेना पड़ेगा एक मैजिक कीबोर्ड जिसकी प्राइसिंग है thirty one thousand nine hundred rupees. और अगर आप ड्राइंग करते हैं, स्केचेस करते हैं, तो आपको लेना पड़ेगा apple का पेंसिल जो कि है टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। तो अगर हम हिसाब लगाते हैं तो यहाँ पे आप स्पेंड कर रहे हैं अप्रॉक्सीमेटली one lakh forty thousand rupees एक ipad pro पे, उसको एक कंप्यूटर की तरह यूज़ करने के लिए अपने प्रोफेशनल काम के लिए। अब इसको कंपेयर करते हैं macbook Pro के साथ। ये है MacBook Pro 13 inch M1 chip के साथ जो apple ने लॉन्च किया था पिछले साल। इसमें भी हमें देखने को मिलता है 8 कोर का CPU, 8 कोर का GPU, लेकिन इसका जो बेस मॉडल है ये स्टार्ट होता है टू फिफ्टी सिक्स जी बी से, यानी कि आपको डबल द स्टोरेज मिल रहा है। और इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है one lakh twenty two thousand nine hundred rupees और आपको इसमें एडिशनल कीबोर्ड या पेंसिल लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो यार बात बहुत सिंपल है, अगर आप एक क्रिएटिव प्रोफेशनल हैं या आप बहुत ट्रैवल करते हैं और आपको चाहिए एक हाइब्रिड डिवाइस, यानी कि एक टैबलेट की तरह भी आप उसको यूज़ कर सकते हैं और एक लैपटॉप की तरह भी उसको यूज़ कर सकते हैं, तो I think iPad pro आपके लिए एक परफेक्ट डिवाइस है। लेकिन अगर आप लाइट एडिटिंग करते हैं, आप एक स्टूडेंट हैं, आप अभी-अभी एडिटिंग सीख रहे हैं या यूट्यूब वगैरह कर रहे हैं, तो I think MacBook Pro एक बहुत ही बढ़िया पैसा वसूल डिवाइस है आपके लिए। तो यार तुम्हें क्या लगता है, क्या ipad pro एक बहुत अच्छा परचेज है या नहीं? और अगर तुम लोग लेने वाले हो नया प्रोडक्ट apple का, तो वो कौन सा प्रोडक्ट होने वाला है 2021 में? कमेंट्स में लिख के मुझको बताओ। यहाँ तक आ गए हो तो यहाँ पे मेरे कुछ और वीडियोस हैं जिनको आप देख सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब, घंटी दबाना भूलना मत। आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मैं आपसे मिलने आऊँगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए।